इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत और आपको कोई side effect होता है, तो उसमें हमारी कोई जिम्मेदारी नहीं होगी. ARIPRO 400-00IU injection एक दवा है जो आपकी bone marrow को अधिक लाल रक्त कोशिकाओं के निर्मान में मदद करती है. इसका इस्तेमाल किड्नी रोग के कारण होने वाले अनीमिया के एक प्रकार के इलाज के लिए किया जाता है. इसका इस्तेमाल cancer chemotherapy और HIV के इलाज की दवाएं लेने के कारण होने वाले अनीमिया के इलाज के लिए भी किया जाता है. ARIPRO 400-00-IU injection को तवचा के नीचे या नस में इंजेक्शन द्वारा दिया जाता है और इसका निर्नाय आपके डॉक्टर द्वारा लिया जाएगा. आम तोर पर इंजेक्शन नस या डॉक्टर द्वारा लगाए जाते हैं. खुराक आपके शरीर के वजन और आपके अनीमिया के कारण पर निर्भर करती है. दोनों ही इलाज से पहले या इलाज के बाद आयरन सप्लीमेंट्स इस इलाज को और भी असरदार बना सकते हैं. एरी प्रो 400 या आई यू इंजेक्शन का भंडारन फ्रिज में किया जाना चाहिए लेकिन इसका उप्योग कमरे के तापमान पर किया जाना चाहिए. इस दवा को लेने के सबसे सामान्य साइड इफेक्ट में मिचली आना, उल्टी, बुखार और ब्लड प्रेश बढ़ना शामिल हैं. इस सिरदर्द, ठकान, चक्कर आने और दर्द जैसे, फ्लू जैसे, लक्षन भी हो सकते हैं. इलाज की शुरुवात में इस प्रकार के साइड इफेक्ट होना एक सामान्य बात है, लेकिन अगर वे बने रहें तो आपका डॉक्टर उन्हें रोकने या कम करने के तरीकों का सुझाव दे सकता है. अगर आपको कोई गंभीर साइड इफेक्ट, जैसे, दौरे, यानि की, फिट, होते हैं तो अपने डॉक्टर को तुरंद बताएं. कभी-कभी इस दवा के कारण गंभीर ब्लट लॉट हो सकते हैं, जिन्हें मेडिकल अटेंशन की जरूरत होती है. यदि आप अनियंतरित हाई ब्लट प्रेशर, हिरदे, रोग या, गाउट, यानि की, जोडों में दर्द की बीमारी से ग्रसित हैं, तो एरिप्रो चार शून निशून निशून या आई-यू इंजेक्शन का उप्योग करने से पहले आपको अपने डॉक्टर को इस बारे म जांच की जानी चाहिए, यह सुनिश्चित करने के लिए कि आप पर इस दवा का कोई हानिकारक प्रभाव तो नहीं पर रहा है, आपको अन्य नियमित मेडिकल टेस्ट कराने की भी आवशक्ता हो सकती है, यह पता नहीं है कि यह दवा एक अजन में बच्चे को नुकसान प लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकान पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें, धन्यवाद